यूट्यूब पर एक वीडियो है जिसमें दिखाया गया है कि एक महिला जज है और उसके समक्ष एक पुरुष कैदी की सुनवाई चल रही है। उस केस के दौरान वो महिला जज बताती हैं कि ये जो पुरुष कैदी है, ये उनका सहपाठी रह चुका है। बचपन में वो एक ही क्लास में पढ़े हुए हैं। बस इसी तरह का एक केस है जो कि मैं आपको डेस्टिनी ऑफ सोल्स बुक है, जिसके राइटर हैं डॉक्टर माइकल न्यूटन, जो कि बहुत महान पास्ट लाइफ थेरेपिस्ट रह चुके हैं। उनके द्वारा जो केस नंबर 38 बताया गया है उसका जिक्र मैं करने जा रही हूँ। ये केस भी एक इस तरह की आत्मा का है जो गुरुजन सभा में एक ऐसी आत्मा को गुरु के रूप में अपने समक्ष देख रही है जिसके साथ वो बहुत पहले कई जीवन जी चुकी है, बल्कि शायद उनकी यात्रा की शुरुआत ही एक साथ हुई होगी जब उन्होंने ये जीवन वाले खेल शुरू किए होंगे। लेकिन आज वो गुरुजन के रूप में उसके समक्ष है और वो एक जूनियर आत्मा कह लीजिए के रूप में उसके समक्ष है। न्यूटन का सवाल था कि क्या आप गुरुजन सभा में कोई नया चेहरा देख रहे हैं? जवाब था, माध्यम अचानक से हाफने लगा और हाफने के बाद जैसे उसने एक सुख की सांस ली हो, इस तरीके से उसने एक लंबी सांस ली और कहा, आखिरकार रेंडर वापस आ चुका है। मुझे उसे दोबारा देखकर बहुत खुशी हुई। रेंडर कौन है? ये सवाल सुनकर माध्यम थोड़ा विचलित हो जाता है और कोई प्रतिक्रिया नहीं करता, बिल्कुल शांत हो जाता है। डॉक्टर ने बोला, अब एक और सांस लो और मेरे लिए शांत हो जाओ, ताकि हम सब एक साथ ये जान सकें कि क्या चल रहा है। रेंडर कहाँ बैठा है? टेबल के बाईं ओर। कितने साल बीत चुके हैं जब तुमने आखिरी बार रेंडर को देखा था? माध्यम बहुत देर तक चुप रहता है और एक बहुत रुआसा सा भाव के साथ कहता है, लगभग तीन हज़ार साल पहले। माध्यम अभी भी रुआसा सा ही है, लेकिन फिर भी वो शांत हो जाता है। आगे माध्यम बताता है कि रेंडर बहुत प्रौढ़ है और बहुत बुद्धिमान है और वो बहुत शांतिपूर्ण है और धरती पर जो पिछले जीवन माध्यम ने जिए हैं उसमें वो उनके साथ रहा है। कई जीवन रेंडर और माध्यम के एक साथ रहे हैं।
और रेंडर उसे आशा दिलाता है कि तुम बहुत अच्छा कर रहे हो, तुम विकास कर रहे हो, तुम्हें बहुत महत्वपूर्ण कार्य सौंपे जा रहे थे। ये कहकर उसको तसल्ली देते हैं। लेकिन इस सब के बावजूद भी जो माध्यम है उसका गला रुंधा हुआ ही है। यहाँ पे रेंडर जो पिछले कई जीवन माध्यम के साथ गुजार चुका है, जो तरक्की करके गुरुजन तक पहुँच के रूप में उसके समक्ष सामने है, तो यहाँ पर भी रेंडर उसे तसल्ली देने की कोशिश कर रहे हैं कि वो अब अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, अपने जीवन में प्रगति की ओर जा रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद भी, क्योंकि माध्यम को तो इस बात का एहसास है ना कि वो अपनी प्रगति में पीछे है, लेकिन शायद हमारे मार्गदर्शक का जो हमारे प्रति नज़रिया होता है या गुरुजनों का हमारे प्रति नज़रिया होता है, वो क्योंकि हर आत्मा की कैपेसिटी अलग-अलग है, जीवन अलग-अलग है, बुद्धिमत्ता का स्तर अलग-अलग है, शरीर अलग-अलग है, परिस्थितियाँ अलग-अलग हैं, सोचने समझने का, संस्कारों का, हर चीज़ में इतना ज़्यादा फ़र्क है कि वो उन सब के साथ तुलना करते हैं व्यक्ति की प्रगति की, किसी आत्मा की प्रगति की। हम लोग इतनी डीप नहीं सोच सकते हैं। तो इस हिसाब से ऐसा नहीं है कि वो माध्यम को झूठी तसल्ली दे रहे हैं कि कोई बात नहीं, नहीं, वो झूठी तसल्ली नहीं दे रहे हैं। वो जानते हैं कि जो जीवन, जो परिस्थितियाँ, जो संस्कार, जो शरीर, जो कुछ था उसके पास, उसके मुताबिक वो फिर भी सही चल रहा है। तो वो उतना भी नीचे नहीं है जितना वो खुद को खुद का आंकलन कर रहा है। अब न्यूटन का सवाल था, और आगे बढ़ो और बताओ तुम्हारे साथ क्या हुआ है। अब यहाँ पर जो माध्यम ने जीवन जिए हैं ना, उसको तो अंदर से एक भाव है कि मैंने सही नहीं किया, अपने जो जीवन मैंने लास्ट परफॉर्म किए उसमें मेरी प्रगति अच्छी नहीं थी। तो उसी हिसाब से माध्यम ने बोलना शुरू किया। बहुत देर तक तो वो शांत ही रहा, बहुत देर तक चुप रहने के बाद उसने बोला, मेरा सम्मान नष्ट हो गया था, मैं जाल में फंस गया था। जो हम में से अधिकतर यहाँ करते हैं, यही करते हैं ना हम में से अधिकतर, हम लोग फंस ही जाते हैं ना इस धरती पर आकर। मुझे अपनी शक्ति पर बहुत आत्मविश्वास हो गया था। दूसरे लोगों के ऊपर आधिपत्य जमाना मेरी मूर्खता थी। कुछ लोग होते हैं ना कि सामने वाला मेरे कंट्रोल में रहना चाहिए, मैं ज़्यादा समझदार हूँ, उसको मेरे अंडर रहकर मेरे ऑर्डर फॉलो करने चाहिए। हम खुद को नहीं बदलना चाहते, अपनी गलतियों की तरफ नहीं देखना चाहते, उंगली अपनी तरफ नहीं करना चाहते, सारी उंगली दूसरों की तरफ। बस इसी तरह से ये माध्यम भी दूसरों को अपने कंट्रोल में रखने का आदी था। अब उसे एहसास हो रहा है कि उसका जो ये दूसरों को अपने कंट्रोल में रखने का जो सोच थी वो कितनी गलत थी। अच्छा, माध्यम अपने आप को माफ माफ भी नहीं कर रहा है, वो साथ में ये भी कहता है कि चाहे मेरे पास कोई भी शरीर था, कोई भी परिस्थिति थी, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
देखिए, वो अपने आप को कोई एक्सक्यूज़ नहीं देना चाहता, कोई बहाना नहीं। यहाँ पर धरती पर तो हमारे पास बहानों की भरमार होती है। ये स्थिति थी, ये स्थिति थी, परिवार ऐसा था, परिस्थिति ऐसी थी, हमारे पास धन नहीं था, हमारे पास ये नहीं था, बहुत बहुत सारी हमारे पास बहाने हैं। लेकिन जब आत्मा लोक में एक आत्मा अपने जीवन का मूल्यांकन कर रही है ना, तो वो कोई बहाना नहीं दे रही है अपने आप को। यहाँ पर भी माध्यम अपने आप को कोई बहाना नहीं देता है। वो कहता है, जीवन दर जीवन मैं बहुत ज़्यादा असंयमी और स्वार्थी हो गया था। रेंडर ने तो मुझे चेतावनी दी थी, यानी वो पहले भी चेतावनी, वो रेंडर पहले भी गुरुजन के रूप में उसके सामने आ चुका है, कई जीवन भी उसके साथ दे चुका है, तो वो पहले भी उसको चेतावनी दे चुका है कि तुम्हारी जो प्रगति है, जितने जीवन तुमने जी हैं उसके मुताबिक जितनी प्रगति तुम्हें करनी चाहिए तुम उससे थोड़ा कम कर रहे हो। लेकिन इसके बावजूद भी उसने अपनी प्रगति पर ध्यान नहीं दिया। मैंने तो अपने कई जीवन बेकार कर दिए, मैंने कितने अवसरों को खो दिया। मुझे अपने ज्ञान पर और शक्ति पर बहुत घमंड था, मैंने उसे दूषित कर दिया। अब न्यूटन कहते हैं कि अच्छा, अब क्या आपने अपने जीवन की परिस्थितियों को ठीक करने के लिए, उसे बदलने के लिए, अपने आप को तरक्की की राह पर ले जाने के लिए कुछ करा है? तो माध्यम का जवाब था, हाँ, पिछले 500 सालों में मैंने सुधार के लिए बहुत मेहनत की है, दूसरों की देखभाल करने के लिए, और अब मुझे इसका प्रतिफल भी मिल रहा है। रेंडर वापस आ गया है। बस इतना कहकर माध्यम चुप हो गया और एक बार फिर से उसने कांपना शुरू कर दिया और फिर वो बोलने की स्थिति में नहीं था। डॉक्टर न्यूटन कहते हैं कि ये मतलब इस तरह की स्थिति थी कि काफ़ी देर लगी डॉक्टर न्यूटन को उस माध्यम को शांत करने में। आगे माध्यम ने कहा कि रेंडर ने जो उसको बोला, उसने उसको उसने कहा कि तुम्हारे साथ दोबारा काम करना बहुत अच्छा रहेगा। और रेंडर के लफ्ज़ माध्यम के लिए बहुत अहमियत रखते हैं। तो आगे माध्यम कहता है कि मैं रेंडर के महान मस्तिष्क की शक्ति और उसके अनुभव को जानता हूँ और मेरे भविष्य के लिए जो उसने आत्मविश्वास दर्शाया है, मुझे उस पर विश्वास है कि अगर रेंडर मुझ पे भरोसा कर रहा है तो मैं सचमुच अच्छा परफॉर्म कर पाऊँगा। इस बात पर माध्यम को माध्यम को विश्वास है। जैसे एक टीचर जब बच्चे में अपना विश्वास दिखाता है कि आप कर सकते हो, तो बच्चे बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं। इस तरह की बहुत सारी रिसर्च हुई हैं जिसमें बहुत सामान्य, बल्कि ये कह लीजिए कि कमतर जो स्टूडेंट थे, पढ़ाई में अच्छे नहीं भी थे, उनको भी जब टीचर्स ने हौसला दिया और उनमें विश्वास दिखा दिखाया और उनकी अच्छी परफॉर्मेंस के लिए कोई आश्चर्य नहीं दिखाया, बल्कि ये दिखाया कि हाँ बेटा आप तो कर सकते हैं, आप तो इससे बेहतर कर सकते हो, उनमें आत्मविश्वास बढ़ा तो उन बच्चों ने जो एवरेज भी थे उन्होंने भी बहुत अच्छा परफॉर्म किया। और इसके उलट वो बच्चे जो बहुत बेहतर परफॉर्म कर रहे थे उनके प्रति जब टीचर्स ने अविश्वास दिखाया कि बेटा आप तो ये नहीं कर सकते। इस तरह का भाव जब बच्चे के मन में डाला तो अच्छे स्टूडेंट ने भी अच्छा परफॉर्म नहीं किया। तो एक टीचर का विश्वास जताना एक स्टूडेंट में, इसी तरीके से रेंडर का विश्वास भरना माध्यम के मन में, उसके प्रति विश्वास दिखाना, ये बहुत अहमियत रखता है माध्यम के लिए। और फिर माध्यम ने रेंडर से कहा, मैं कसम खाता हूँ, मैं दोबारा भूल नहीं करूँगा। अब जैसे कि हम जानते हैं कि जैसे जैसे स्तर हमारे परिवर्तित होते जाते हैं, हमारी ऊर्जा का रंग भी परिवर्तित होता जाता है। तो जो रेंडर है, इसको क्योंकि है तो वो बहुत उच्च स्तरीय आत्मा ना, तो माध्यम ने उसको बैंगनी ऊर्जा, एक टिमटिमाती ऊर्जा इस रूप में वर्णन किया है। और हमें ये पता है कि जो बैंगनी ऊर्जा वाली जो आत्मा होती है वो बहुत उच्च स्तरीय होती है। अब शायद धरती पे जीवन जो जीते हैं उसका असर होता है, लेकिन अधिकतर जो डॉक्टर न्यूटन के माध्यम रहे हैं, अधिकतर एक ही बात कहते हैं, ज़्यादातर कहते हैं कि जो हमारे गुरुजन होते हैं उन्होंने हमेशा एक लबादा जैसा पहना हुआ होता है और कभी-कभी किसी ने कहा कि एक लंबा कुर्ता पहना हुआ होता है। अच्छा, इसी तरीके से जिन लोगों ने जीवात्मा जगत के नियम ये बुक पढ़ी है उसमें भी देखा होगा कि उच्च स्तरीय आत्माओं ने लंबा वाइट चोगा पहना हुआ होता है। तो इस तरह का एक वर्णन है, मतलब चोगा कह लीजिए, लबादा कह लीजिए, लंबा कुर्ता कह लीजिए, इस तरह के कपड़ों का वर्णन अक्सर करते हैं माध्यम। मेरे पास एक व्हाट्सएप मैसेज भी आया था जिसमें एक व्यक्ति ने अपने नियर डेथ एक्सपीरियंस का जिक्र किया था। उसने कहा था कि उसका एक्सीडेंट हुआ था जिसमें कुछ वक्त के लिए उसे यही लगा था कि बस उसकी मृत्यु हो गई है, और लेकिन फिर उसे हॉस्पिटल ले जाया गया जहां उसके प्राण वापस आए। तो उसने कहा कि उस मोमेंट पे उसने अपने सामने एक लबादा पहने हुए मुस्लिम व्यक्ति को देखा, लंबा सा उसने लबादा पहना हुआ था। तो ये बात बड़ी, अब वो जो व्यक्ति हैं उन्होंने भी मुझसे इसी तरह की बात करी, और भी बहुत सारे लोग, आप जैसे लोग जो व्हाट्सएप पर अपने अनुभव शेयर करते हैं, उन्होंने भी इस तरह की बा-, बात कही है कि हमने मार्गदर्शक का अनुभव किया या हमें मृत्यु का इसी तरीके से नियर डेथ एक्सपीरियंस हुआ तो हमने लबादा पहने हुए व्यक्ति देखे कि कोई पीला लबादा, कोई कहता है वाइट लबादा, लेकिन एक लॉन्ग कुर्ता लबादा, इस तरीके के वर्णन बहुत सुनने में आते हैं। लेकिन यहाँ एक बात स्पष्ट करना चाहूँगी कि आत्माओं को कपड़ों की ज़रूरत नहीं होती है, और ना ही जैसे कि अब वर्णन करते हैं ना, भवनों का भी वर्णन करती हैं आत्माएं, माध्यम हमने देखा। अच्छा, जिन लोगों का नियर डेथ एक्सपीरियंस होता है वो भी तो वर्णन करते हैं, वो भी, वो तो आप लोगों को भी, अगर लोगों के नियर डेथ एक्सपीरियंस आप लोगों ने पढ़े हैं, सुने हैं या आपके आसपास में किसी को हुए हैं, तो उन्होंने स्थानों का भी जिक्र किया होगा। इसी तरीके से पास्ट लाइफ रिग्रेशन में भी बहुत सारे माध्यम जो डॉक्टर न्यूटन के माध्यम रहे हैं, उन्होंने ये जिक्र किया है कि उन्होंने भवन देखे, कोई स्थान देखा, कोई लाइब्रेरी देखी। तो इसका मतलब ये नहीं कि वो ईंट गारे पत्थर से बनी हुई कोई इमारत है।
ये आत्मा के स्तर के मुताबिक उनकी ऊर्जा है जो उनके समक्ष, उनके स्तर के मुताबिक प्रकट होती है। आगे डॉक्टर न्यूटन कहते हैं कि जो गुरुजन हैं या मार्गदर्शक हैं, उनके जो लबादों के रंग हैं वो अलग अलग हो सकते हैं। बैंगनी रंग, पीला रंग, वाइट रंग, बहुत अलग अलग रंग देखे गए हैं, लेकिन मुख्यतः यही तीन रंग देखे गए हैं। सुनहरा और नीला लबादा भी देखा गया है। अब जैसे मैं ऐसा समझती हूँ कि जैसे कि जो लबादा होता है, किस तरीके से जब ग्रेजुएशन की डिग्री बच्चों को मिलती है या एक कानून वकील, एक जज, उनकी एक पोशाक होती है, डॉक्टर की एक पोशाक होती है। तो ये जो नज़रिया है ना कि हम उच्च स्तरीय लोगों को एक लबादे में इस तरीके से देखते हैं, ये डॉक्टर है, ये वकील है, मतलब उच्च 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 स्तरीय लोग, आपने कोई बड़ी डिग्री हासिल की है, तो इस तरीके से ही शायद इसी इसी चीज़ का रिफ्लेक्शन है वहाँ पर आत्मालोक में इस तरीके से लबादों को अलग अलग देखना। क्योंकि हमारे मन मस्तिष्क में भी तो यही है ना कि जो हम भी तो लबादे को एक ऊंची चीज़ से कनेक्ट करके देखते हैं ना कि अगर वाइट लबादा है तो डॉक्टर है, उच्च स्तरीय है, अगर आ, काला कोट पहना है वो जज है, तो वो हम इस नज़र से देखते हैं ना। तो शायद इसी चीज़ का रिफ्लेक्शन है जो माध्यम उच्च स्तर की जो मार्गदर्शक या गुरुजन आत्माएं हैं उनमें इस चीज़ को एक्सपीरियंस करते हैं। यहाँ पर न्यूटन भी कुछ इसी तरह की बात कहते हैं। वो कहते हैं कि माध्यम के मन में आदर, प्रतिष्ठा, इतिहास के प्रतीक का एहसास कराते हैं ये लबादे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आप सभी के साथ अपने second channel path of happiness का लिंक शेयर किया है। वहाँ पर भी इसी तरह के ज्ञान से संबंधित वीडियोस हैं, लेकिन वो बहुत सरल हैं और वो आपको जो भौतिक जीवन में तथ्य देखे गए, जो जान रिसर्च हुई, मतलब वो इस तरह के तथ्यों पर आधारित हैं जो प्रत्यक्ष आंखों से नज़र आए हैं। क्योंकि अब इस चैनल पर जो वीडियोस बन रही हैं उसमें भी आत्मालोक की जानकारी दी जा रही है, लेकिन यहाँ पर आप क्वेश्चन मार्क कर सकते हैं कि ये तो हमने नहीं देखा, इसका प्रूफ क्या है, यहाँ पर आप सवाल उठा सकते हैं। लेकिन मेरे पाथ ऑफ हैप्पीनेस चैनल पर जिस तरह की जानकारी प्रस्तुत की जा रही है वो एक तरह से साइंटिफिकली प्रूफ कह लीजिए, जांच की गई है, भौतिक नज़रिए से उन चीज़ों को देखा गया है, पहचाना गया है, फिर वो जानकारी एकत्र की गई है। लेकिन वहाँ पर भी इसी किस्म की जानकारी है। अगर आप इस तरह की चीज़ों को समझने के इच्छुक हैं, इस तरह की आध्यात्मिक नॉलेज में आपका इंटरेस्ट है, तो आप एक बार मेरे second channel path of happiness पर ज़रूर विजिट कीजिएगा।
अगर आप मेरे द्वारा शोक सभा में शांति संदेश चाहते हैं तो स्क्रीन पर व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, आप उस पर संपर्क कर सकते हैं। आप सभी पर परमात्म सौंदर्य, प्रेम और आनंद सदैव बरसता रहे। आप सभी दिव्य परम धाम में स्थान प्राप्त करें। यूट्यूब पर एक वीडियो है जिसमें।